Welcome to Aditya Classes आज हम लोग तीन्थ क्लास के साइंस के 13 चैप्टर Magnetic Effect of Electric Current में Electric Motor के बारे में study करेंगे कि Electric Motor क्या है इसका किस प्रिंसपल पे ये वर्क करता है इसका structure कैसा है force कैसे इसमें लगता है सबसे पहले Electric Motor है क्या Actually, Electric Motor एक rotating device है घूमने वाला device है जिसमें Electric Energy को Mechanical Energy में convert किया जाता है यानि कि इसमें Electricity को सप्लाई कराके घूमने वाला machine घूमाया जाता है जैसे पंखा में Electricity देते हैं तो वो गोल-गोल घूमने लगता है तो वो भी एक्टर से Motor की तरह वर्क करता है अब Electric Motor किस प्रिंसपल पे करम करता है तो इसमें है कि Ampere सहाब ने बताया Ampere के According किसी Current Current Conductor को अगर ये सपोर्ज किजिए ये Current Current Conductor या क्वाइल है इसको अगर हम होर्षू से Magnet या किसी Magnetic Field में ले जाएंगे तो इसमें Force लगेगा अगर Current Current Conductor को हम Magnetic Field में ले गए तो इसमें Force लगेगा इसी Force के Base पे Electric Motor बनाया जाते है यानि कि Principle क्या हुआ According to Ampere, Force is experienced by Current Current Conductor placed in Magnetic Field अगर सपोर्ज कि जिए इसमें Current Current कर रहा है और उसमें इसको Magnetic Field में डाल दिये तो इसमें Force लगेगा और ये Rotate करेगा तो ये Principle हो गया दूसरा Direction of Force अगर पता करना हूँ हमको कि किस Direction में Force लगेगा तो वो Direction of Force हम लोग फ्लेमिंग्स के Left Hand Rule से Find करेंगे एक और चीज़ इसमें Important to tie Split Ring जैसे अब हम थोड़ा सा इस्ट्रक्चर को देख रहे है ये Horseshoe Shape Magnet है ये हमारा Horseshoe Shape Magnet है इस Horseshoe Shape Magnet में अगर Rectangular Coil में रख रहा हूँ ये Rectangular Coil है अगर Horseshoe Shape Magnet के भीतर हमने घुसाया माल ये N Pole है और ये S Pole है तो Magnetic का Direction ऐसे हो जाएगा और इसमें Current सपोज की जे ऐसे जा रहा है तो Left Hand Rule के अनुसाद जब Magnet का Direction ऐसे है और Current का Direction ऐसे है तो इसमें इन्वाद आपको इन्वाद फोर्स लगेगा यानि कि ये वाला पोर्षन ऐसे घुमेगा और इस वाले पोर्षन पे ये जो उपर वाला है इस पे अन्दर की और फोर्स लगेगा इस पे उपर की और और इस तरह से ये ऐसे घुम जाएगा फिर इस पे यहाँ जैसे ही आएगा तो इसमें अंदर रहेगा इस पे उपर लएगा और ये फिर ऐसे घुमेगा और इस तरह से ये रोटेट करते रहेगा इस rotation में एक और चीज़ हमको देखना होता है यहाँ पे split ring लगा होता है देखिए यह half फिर इधर से half दूसरा है तो जब current इधर से हम लोग supply करते हैं suppose कि इधर से हम current supply कर रहे हैं देखिए यह current supply हो रहा है तो जब यह half घूम गया तो अब इधर से current supply होने लगा जब यहाँ पे था तो इसमें touch था और जब यह घूमेगा तो इसमें touch हो जाएगा तो हमेशा ऐसे ही current supply होगा जब यह मुरेगा तो फिर इधर से current supply हो जागा तो यह split ring का काम क्या है यह split ring current के condition को एक बार इधर से और जब यह वाला इधर आया तो फिर इधर से, मतलब इस portion से एक बार जा रहा है, एक बार इस portion से जा रहा है, तो current के direction को approach कर देगा, जिससे यह continuously एक ही direction में rotate करती रहे, जैसे यह है, तो यह ऐसे rotate किया, फिर दुबारा भी ऐसे ही rotate करेगा, और इस तरह से यह गोल गोल घूम रहेगा, magnet यानि होर्शू से magnet में rectangular coil डाल डिया, coil डालने से क्या हो गया, जब current flow कर आएंगे, तो इसमें downward और इसमें upward force लगेगा, और यह गोल गोल भूमेगा, ओके, यह हो गया आपको, electric motor का structure और function, इसमें splitting क्या किया, यह reverse करने के काम में आता है, यह direction, of current को reverse करता है, इसले इसको commutator भी पोलते हैं, ओके, electric motor में इतना है, thank you for watching this video.